नमस्कार दोस्तों, आ, आज शाम आप लोगों को एक बात सुनाना चाहता हूँ। हमारा हिंदुस्तान वासियों को, सभी को, मेरा दोस्त लोग को, मेरा भाइयों को नमस्कार, सत श्री अकाल और सलाम वालेकुम। तो मैं इसी का बारे में बोलना चाहता हूँ आप लोगों को कि आप लोग कैसे सोचेंगे, कैसे रिएक्ट करेंगे, मुझे मालूम नहीं है। मेरा नाम Lomdang Yugli, North East India से बोल रहा हूँ कि जो रिसेंटली जो एक वीडियो वायरल हुआ था, पाकिस्तानी लड़की या औरत UAE में जो हमारा father of nation Mahatma Gandhi का बारे में जो बोला है, हमको बहुत ख़राब लगा है दोस्तों। कम से कम वो बंदी जो है वो सोचना चाहिए कि मैं किसका बारे में बोल रही हूँ। मुझे अच्छा नहीं लगा है कि एक जिन्ना और गांधी का कंपेयर करके, एक जिन्ना जो है पाकिस्तानी, मैं बोलना नहीं चाहता, लेकिन अगर बोलूँगा तो बहुत सा बोलने के लिए दिल है, लेकिन Pakistan में भी हमारा भाई और बहन है, माँ और पिता है। मुस्लिम होने से क्या होगा? और मैं नॉर्थ इंडिया का आदमी, मैं एक नागा आदमी हूँ, एक मंगोलियन रेस का हूँ, तो उसी का बारे में हम बातचीत करने का ज़रूरी नहीं है। मुस्लिम होने से भी, मुसलमान होने से भी हमारा ही भाई बहन है, हमारा माँ पिता है। हिंदुस्तान में जो है हिंदू समाज है, वो भी हमारा भाई बहन है। लेकिन जो पाकिस्तानी जो बंदी ने जो कही, जिन्ना और गांधी का कंपेयर करके, जिन्ना एक सूट बूट में है, उनके पर्सनैलिटी देखिए, इतना स्टाइलिश है, इतना सुंदर है, सूट बूट में है, यही कहा। और गांधी का बारे में ये कहा कि नंगा और भूखा एक चादर उड़ करके ये स्टैचू है बोल करके UAE में वो टिकटॉक फिल्म बनाने के लिए ये किया है। तो वो बारे आप लोग ने भी देखा होगा दोस्तों, हिंदुस्तान वालों और Pakistan वालों और UAE या दुबई वालों या वोर जितना है देखा होगा। तो आप लोग क्या सोचते हैं उसके बारे में जो बंदी ने कही है, आप उस बंदी को क्या सोचते हैं, उनके बारे में क्या समझते हैं, वो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मेरा दिल में जो कहना चाहता हूँ वो आप लोगों को मैं सुनाना ज़रूरी है बोल के मैं समझ रहा हूँ कि इतना मैंने भी देखा है कि जो वायरल वीडियो में इतना सुंदर लड़की है, इतना ठीक ठाक लड़की है, फिर भी उनके सोच जो है इतना फटा, इतना टूटा, इतना गिरा हुआ सोच। एक फ्रीडम फाइटर को नंगा और भूखा कहना कौन सा देश वालों लड़का या लड़की सोचेगा कि किसी का देश जो फादर ऑफ नेशन कहते हैं हम, उसको क्रिटिसाइज करना, उसको घृणा करना। अगर मैं बोलूं जिन्ना जो है, बात का बात, आप लोग Pakistan भाइयों, आप लोग मुसलमान भाइयों, आप लोग बुरा मत मानिए, बात का बात वो लड़की को समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ कि जिन्ना को मैं बोलूँ, वो सुअर का मीट खाते थे, दारू पीते थे और बियर बार में जाते थे, अय्याशी थे। अगर वो बात मैं बोलूँ तो आप लोगों को कैसा लगेगा? बुरा लगेगा ना? तो वो चीज़ हर एक आदमी अपना दिमाग में, सोच में रखना चाहिए कि किसी का फादर ऑफ नेशन, जिन्ना भी एक फादर ऑफ नेशन या फादर ऑफ Pakistan, और गांधी जी भी फादर ऑफ इंडिया, हमारा देश के लिए फादर ऑफ नेशन, तो उसका बारे में ना इंडिया लड़का या ना इंडिया लड़की Pakistan का फादर ऑफ नेशन को क्रिटिसाइज कभी नहीं करना है, घृणा नहीं करना है और ऐसा टिकटॉक कभी नहीं बनाना है। और Pakistan वालों भी हमारा जो गांधी जी हमारा एक देश को आज़ाद कराया ब्रिटिश ने, ब्रिटिश से, तो उस आदमी को नंगा भूखा अगर बोलेगा, आज दिन 2022।
हम्म 2022 में मैं बोलूं, Pakistan किस में खड़ा है और इंडिया किस में खड़ा है, आप अच्छा से समझ सकते हो भाइयों बहनों, Pakistan वालों और इंडिया वालों, कि ये चीज़ कभी भी नहीं होना चाहिए हमारा। ठीक है, हम पड़ोसी देश है Pakistan और इंडिया, हम पड़ोसी देश है। हम पहले हिंदुस्तान थे, भारत थे, तो भारत और Pakistan जो है एक ही साथ में था, उसी समय एक मुट्ठी में था। तो एक मुट्ठी में कराने के लिए किसने किया? थोड़ी ना जिन्ना ने किया। वो Mahatma Gandhi का एक क्रेडिट है, Mahatma Gandhi ने किया है कि ये अंग्रेज से आज़ाद कराना है, तभी ना जिन्ना साहब जो आया गांधी का सपोर्ट में। जब हमारा जो भारत, हिंदुस्तान जो है, भारत जो है आज़ाद हुआ, तब फिर जिन्ना ने अलग सोच लिया कि हम मुसलमान 50%, भारत में 50% है, वो समझ करके एक देश मांगेगा बोल करके मांगा है। एक ईस्ट Pakistan, सॉरी, ईस्ट इंडिया ही समझ लो वो बांग्लादेश, और एक वेस्ट इंडिया समझ लो वो Pakistan. तो जब जिन्ना ने समझ लिया कि ईस्ट इंडिया में मुसलमान है और वेस्ट इंडिया में मुसलमान है, बीच में हिंदू लोग हैं, तो हिंदू को हम छोड़ दें और ईस्ट और वेस्ट को हम ले लें, ये समझ करके, ये सोच करके Pakistan और बांग्लादेश को, अभी आज हम बांग्लादेश कहते हैं, वो ईस्ट Pakistan था, तो वो दोनों को भारत से आज़ाद कराया, भारत से अलग बनाया, अलग मुल्क। उसके बाद क्या हुआ, आपने बांग्लादेश को टॉर्चर किया, उसको घृणा किया, उस बांग्लादेश का जो बंगाली लोग है उसको आप लोगों ने वेस्ट वाला Pakistan ने रेप किया, हम्म, अत्याचार किया, इसीलिए वो बांग्लादेश ने भारत का सहयोग मांगा, इसीलिए हम अलग होना पड़ा भाइयों, पाकिस्तानी भाइयों और बहनों, आप लोग समझिए।
इसीलिए मैं कह, कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान कभी Pakistan के लिए ख़राब काम नहीं करेगा, बांग्लादेश के लिए ख़राब काम नहीं करेगा। जो भी हो अपना आ, पड़ोसी देश श्रीलंका होता है, नेपाल होता है, भूटान होता है और Pakistan होता है, अफगानिस्तान होता है, जो भी हो अपना पड़ोसी देश के साथ हम मिलजुल करके रहते हैं। लेकिन अब लोग ये इसी सब्जेक्ट में फिर दोबारा आइए और मैं ये कहना चाहता हूँ, हम इतना मिलजुल करके रहने के लिए चाहते हैं जितना भारतवासी है, गरीब हो या अमीर हो, यही सोच रखते हैं, छोटा हो या बड़ा हो, यही अमीर यही सोच रखते हैं कि अपना पड़ोसी देश वासियों को हम कभी खराब नहीं सोचना चाहिए। तो हम यही हमको पढ़ाया क्लास वन से A for apple B for ball से ले करके जो डिग्री, जो IT, engineer, doctor, जहाँ तक मैं उतना तक तो पढ़ा नहीं, जहाँ तक कि, किताब पढ़ते हैं उतना तक किताब ही पढ़ाते हैं, लेकिन Pakistan और हिंदुस्तान या भारत दुश्मनी का बारे में कभी नहीं पढ़ाते हैं हमारा हिंदुस्तान में। सिर्फ इतना ही है, हम आपको इतना ही कहते हैं कि बार बार हमको पिंचिंग मत कीजिए, बार बार हमको आ, मत तरसाइए। जब भी हो आप ही हमको पीछे तरफ से मारते हो पाकिस्तानी भाइयों और बहनों। हम हिंदुस्तान वाले कभी आपका ऊपर में अटैक नहीं किया है आज तक, आज 2022 आज तक कभी अटैक नहीं किया है। आपने ही, आप खुद आ करके सिपाही भेज करके अटैक कराते हो, सिपाही भेजना बंद कर दिया, आतंकवादी भेज करके हमको अटैक कराते हो। हम कितना दुखी में है, अपना भाई, अपना बहन, अपना माँ पिता हम खोया है हिंदुस्तान में, बम ब्लास्ट में पाकिस्तानी आतंकवादी ने मार करके हम कितना आदमी को खोया है, हम उतना दुख है। फिर भी हम इतना है कि आपको मदद करने के लिए हमारा पड़ोसन, हमारा पड़ोसी अच्छा रहे और हम हमारा साथ मिलजुल कर रहे, यही हम सोच करके आप लोगों को सिर्फ देख ही रहा है। आज तक हमने बिना कारण से हिंदुस्तान का तरफ से एक गोली या एक मिसाइल या एक बम कभी नहीं भेजा। हाँ, गलती से एक बार आपका क्या मिसाइल है, लेकिन उसमें बारूद बम नहीं था, हम्म, सिर्फ खोखा ही समझ लो, वो चला गया आपका Pakistan में। फिर भी हम हिंदुस्तान वाले ने जो ऑफिसर था जिसका देखभाल में था उसको हम सस्पेंड करा दिया, उसका नौकरी ख़त्म कर दिया। आप लोग उतना में खुश होना चाहिए। हमारा तरफ से कभी गोली या बम मिसाइल कभी आपका देश में, Pakistan का देश में नहीं आएगा, बांग्लादेश में नहीं जाएगा, श्रीलंका में नहीं जाएगा, नेपाल में नहीं जाएगा, या हमारा जितना भी पड़ोसी देश है उसमें कभी भी गोली मिसाइल या बम बारूद कभी नहीं जाएगा। लेकिन हाँ, हम इतना ही है कि हम भी एक भारतवासी है। भारत जो है एक इंसान का नाम है, हम्म, एक आदमी का नाम, शक्तिशाली का नाम। लेकिन हम अपना शक्तिशाली जो भारत है, हम दूसरों देश के साथ लड़ने के लिए नहीं, अपना आत्मा बचाने के लिए हम शक्तिशाली है, लेकिन किसी का पीठ में वार करने के लिए नहीं है। ये सोचिए Pakistan भाइयों बहनों, और मेरा तरफ से ये अनुरोध है, आप लोग वो जो लड़की गांधी का बारे में जो कहा है, कही है, उस लड़की को आप लोग सिखाइए, समझाइए, नहीं तो हम सिखाएंगे। हम्म, कहीं भी हो हम सिखाएंगे, हम उसको नहीं मारेंगे, नहीं पीटेंगे, लेकिन उसको सजा देना हम जानते हैं भारत वाले। हम्म, इसीलिए दोस्तों, कभी भी किसी का कायदे आज़म में का बारे में कभी भी अनाप शनाप नहीं भौंकना चाहिए, खराब बात नहीं बोलना चाहिए। वो हम मानते हैं Pakistan एक देश है, वो Pakistan मानने का मतलब जिन्ना को मानना है ना। और आप मानते हैं एक भारत हिंदुस्तान है, वो मानने का मतलब Mahatma Gandhi को मानना है कि नहीं। तो वो चीज़ जो है अब जानना ज़रूरी है, नहीं तो किसी देश में भी आपको स्वीकार नहीं करेगा। अगर सोच, भाई बहनों, सोच अगर छोटा रखोगे तो देश नीचे ही डूबते जाओगे। सोच बड़ा रखो, सोच अच्छा रखो, समझ अच्छा रखो, तो आपको कहीं भी जाओ, खाना नहीं ढूंढना पड़ेगा, सब्जी नहीं ढूंढना पड़ेगा, आपका ही भाई मिलेगा, आपका ही बहन मिलेगा, हर एक देश में, हर एक जगह में। तो इसीलिए मैं शॉर्टकट में इतना ही बोलना चाहता हूँ। तो दोस्तों, आप लोग बुरा मत मानिए, मैं इतना कह करके अपना बात समाप्त करता हूँ। और आप लोग मेरा ये गरीब चैनल में, मेरा नाम Lomdang Yugli, उसी चैनल का नाम ही है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ गरीब चैनल में आइए, कभी कभार अच्छा बात भी सुनिए, और मैं भी आप लोगों का बात सुनना चाहता हूँ। और अगर आप नया है तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, कुछ मैं भी जवाब दे सकूं, अच्छा हो या बुरा हो। और लास्ट में सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।